That was
Hey guys, how are you all? Hope you all guys are doing great. तो गाइस इस वीडियो में हम आपको बहुत ही interesting facts के बारे में बताने वाले हैं, इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखना ना भूलें। So let's get started. Did you know what is a dream? और हम कितने घंटे ड्रीम्स देखने में स्पेंड करते हैं? गाइस, dream एक सीरीज ऑफ इवेंट और इमेज होता है जो हम सोने के बाद विजुअलाइज करते हैं। हम अराउंड 6 टू 8 आवर्स सोते हैं, जिसमें से नॉर्मली 2 टू 3 आवर्स हम ड्रीम्स देखने में स्पेंड करते हैं। तो हमारा नेक्स्ट फैक्ट है, do you know why tears come out when we cry? जब हम रोते हैं तो ब्रेन में एक पार्ट है जो कि हमारा इमोशंस कंट्रोल करता है। वो सिग्नल भेजता है एक पार्ट को जिसका नाम है टीयर फाउंटेन। तब टीयर फाउंटेन का स्विच ऑन हो जाता है और ये हमारा आईज के टीयर्स होल से निकलने लगता है। In other words, this is a way to drain our emotions into hell. तो चलिए हमारे नेक्स्ट फैक्ट में जाते हैं, फैक्ट नंबर 3। क्या आप जानते हैं what is sleep paralysis? Sleep paralysis is a temporary inability to move और talk while sleeping but can aware of what is happening in our surrounding. मतलब ये एक डिजीज नहीं है, पर ज़्यादातर लोगों के साथ ये होता है। आप जब सोए होंगे आपको सब कुछ पता चल रहा होगा आपके सराउंडिंग में क्या-क्या हो रहा है, फिर भी आप ना कुछ बोल पाएंगे ना कुछ कर पाएंगे। ये मैक्सिमम 2 टू 3 मिनट्स तक होता है और ये बहुत ही डरावना होता है। क्या आपके साथ ये हुआ है? हमारा नेक्स्ट फैक्ट है hiccups के बारे में। क्या आप जानते हैं हमें hiccups क्यों आता है? हमारे वॉइस बॉक्स के ऊपर में एक ओपनिंग होता है जो कि सडनली क्लोज हो जाता है एंड हमारा जो डायफ्राम है वो सडनली बार-बार कॉन्ट्रैक्ट होने लगता है और एक शार्प जर्क और इनकम्प्लीट इंस्पिरेटरी साउंड प्रोड्यूस करता है जिसे हम hiccups कहते हैं। फैक्ट नंबर 5, क्या आप जानते हैं जब हम ऑनियन को काटते हैं हमारे आंखों से आंसू क्यों निकलता है? क्योंकि ऑनियन को जब हम काटते हैं वो अपने आप को बचाने के लिए एक कंपाउंड जिसका नाम है प्रोपेनेंथियल एस ऑक्साइड, जो कि सल्फेनिक एसिड और कुछ एंजाइम से बनता है, वो इजीली इवापोरेट हो जाता है, जो कि बहुत ही गंदा स्मेल और इरिटेटिंग होता है हमारे आंखों के लिए और हमारे आंखों के नर्व्स को इरिटेट करता है और हमारे आंखों से आंसू निकलता है। इससे बचने के लिए आपको ऑनियन को आधे घंटे से पहले ऑनियन के छिलके को निकाल कर फ्रीज़र में डालना होता है, जिसके बाद आप जब काटेंगे वो हमारे आंखों से आंसू नहीं निकलेगा। सो गाइस, ऐसे ही और बहुत सारे amazing facts और डेली लाइफ रिलेटेड facts जानने के लिए हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना मत भूलना। That's all, thank you.